हेलो गाइज वेलकम टू माई नीव व्लोग दोस्तों बहुत दिनों के बाद में हमारा ये व्लोग आ रहा है और अब डेलिट डालेंगे आप वीडियो में लाश्ट सक बने रहें दोस्तों दोस्तों यह हमारी गाउं में नई टंकी बने यह देखिए आप यह और इसके दोस्तों बहुत दिने के बाद मैं आज हम आपको अच्छे ची नजार दिखाएंगे और एक मंदीर जो अमारे गाउं का परसिद मंदीर है श्री नर्शिंग जी भगवान का मंदीर उस मंदीर का आपको दर्शन भी कराएंगे तो वीडियो में बने रहें दोस्तों यह जो और इदर पास में जो फेड़ पोदे आ रहे है इसके फीचे बाला जी का परसिद मंदीर है जो बड़ा किला गाउं का बहुत ही बड़ा मंदीर है और परसिद है यहां का मंदीर और दोस्तों हम चलते हैं उस मंदीर में दोस्तों हम आचुके हैं बहुत ही नजदिक मंदीर के पास आचुके हैं और यह इदर इसकूल दोस्तों आगे चलते ही खेड़ आचुके हैं और यह सामने पिपल का पेड़ है और यह खेड़ फ़ाब में पानी पिते ही जानवर आगे चलते हैं उस मंदिर में दर्शन करेंगे दोस्तों यह हमारे गाउं का सिकूल है और इधर देखिए यह चतुरी और यह नार्शिंगी का मंदीर है आगे चलते ही आपको दिखाएंगे उनका दीरन कराएंगे दोस्तों honor गां की बह जर ये इस्तान है आपको बताते हैं नजदिक जाने पर एक शिला लेक दिखाई दिया हमारे को ये जो बासा समझ में नहीं आ रही है कुछ अक्सर मीट भी चुके हैं और कुछ पैचानने में भी आ रहे हैं कुछ पैचानने में नहीं आ रहे हैं आपको देखिए ये शिला ल दोस्तों हम आ चुके हैं और नर्शिंग जी बहुआन के यह मंदीर का प्रागन हिर और सामने यह मंदीर है पूरैदर यह बाला जी का इस्तान है और आघे अंदर जाएँगे लंबाला सीके मंदीर में आप रूदेंहें यह भी खापी प्राचिन मंदिर है जो बाला जी का मंदिर और यह बाला जी का मंदिर है खापी प्राचिन मंदिर है और यह शिवलिंग महादेव जी का मंदिर और यह बाला जी का मंदिर बाला जी का मंदिर बाला जी की मूर्ति है दोस्तों यह गेट बंद है अभी और यह मंदिर देखिए इधर चोटा सा मंदिर है और इधर यह नर्शिंग जी का मंदिर है अभी गेट बंद है दोस्तों खापी प्राचिन मंदिर है यह अमारे बड़ा खेडा गाउं का खापी प्राचिन मंदिर इसकी बनावट देखिए आप यहां सीडिया लगी हुई है जो यह पत्तर है खापी प्राचिन पत्तर है यह देखिए और इधर बबुल है और इसके ये मंदीर की बनाओट, कापी अच्ची बनाओट है, प्राचीन हमें, ये मंदीर, और इसके ये साइडों में खंबे हैं, और ये प्राचीन मंदीर है, और इस पर ये दरारे हैं, फिर भी यह मंदिर अभी भी टिका हुए अभी जो मंदिर बन रहे हैं उसके मुकाबले खापी अच्छी इनकी बनावट हुई है प्राचिनकाल में जिस वज़े से यह अभी भी यह मंदिर इसके यह दिवारें अभी भी ही टिकी हुई है मंदीर का नाम लिखा हुआ है यह नर्शिंग जी का मंदीर है अभी गेट लगा हुआ है ताला लगा हुआ है फिर कभी आपको दर्शन कराएंगे जब अंदर का व्यू भी दिखाएंगे आपको अभी आपको इसके बारे में बताएंगे और इसके जो बनावट है दोस्तों आगे चलते हैं एक सिला लेक मिला जो मंदिर के बारे में विशेशता बताता है और ये इस पर लिखे हुए है प्राचिन काल के जो भासा है और लिखे हुए है कुछ-कुछ समझ में आ रहा है यहा बंदुल झाल झाल दोस्तों यह मंदिर अभी नर्टिंग बगवान का मंदिर बंद है फिर कभी आएंगे आपको अंदर का व्यू भी अंदर का जो नजारा आपको दिखाएंगे जो अभी बंद है ताला लगा हुआ है फिर कभी आएंगे तो अंदर का व्यू दिखाएंगे आपको और दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को लाइक झाल झाल झाल